Anushka Sharma की बेटी वामिका एक साल की हो चुकी है, लेकिन अब तक Anushka ने अपनी बेटी की फोटो या चेहरा लोगों को नहीं दिखाया है। इसी बीच कल south अफ्रीका ओडीआई के दौरान Anushka और उनकी बेटी की वीडियो सामने आई, जिसमें वामिका का चेहरा पहली बार नजर आया। सोशल मीडिया पर वामिका के पिक्चर्स वायरल हो गए और लोगों ने वामिका की शक्ल के लिए कहा कि विराट कोहली से हूबहू मिलती है। सबसे बड़ा सवाल ये रहा लोगों के बीच कि आखिर जो Anushka अब तक बच्चे का चेहरा छिपाती ही रहती है, इनफैक्ट हाल ही में जब Indian cricket team South Africa के लिए रवाना हुई थी और तब मीडिया के सामने थी वामिका, तब भी विराट और Anushka ने मीडिया को पर्सनली मना किया था कि पिक्चर्स मत लेना बेटी के, और मीडिया ने बात मानी, जिसके बाद Anushka और विराट ने एक thanks का नोट भी दिया था मीडिया को। इसी बीच अब south अफ्रीका से जब वामिका की वीडियो सामने आई है तो लोगों का सवाल रहा कि आखिर अब Anushka ने चेहरा क्यों रिवील किया। कुछ ने गेस किया कि विराट कोहली के 50 रन पूरे हुए हैं, इसीलिए अपने 50 को विराट ने अपनी बेटी वामिका को डेडिकेट किए हैं। वहीं कुछ ने कहा कि कुछ समय पहले south अफ्रीकन स्पोर्ट्स चैनल के साथ विराट कोहली की बहस हो गई थी, जब उन्होंने स्टंप में उस चैनल को सतर्क करते हुए कहा था कि दूसरी टीम से ज़्यादा जो लोग खेल रहे हैं उस पर तुम्हारा ध्यान रहना चाहिए। इसी कारण उस चैनल ने विराट कोहली से बदला निकाला और विराट कोहली के साथ Anushka की बेटी की पिक्चर सोशल मीडिया पर डाल दी। तो दो तरह की बातें रही, क्योंकि विराट और Anushka ने इस मामले में तब तक कुछ कहा नहीं था, लेकिन अब Anushka ने क्लैरिटी दे दी है कि आखिर वामिका की और उनकी जो पिक्चर्स हैं वो उनकी परमिशन से आई या फिर बिना परमिशन के। Anushka ने एक स्टेटमेंट जारी किया जिसमें उन्होंने कहा, हमें पता चला है कि कल मैच के दौरान स्टेडियम में मेरी और मेरी बेटी की पिक्चर्स वायरल हुई है। Anushka ने क्लियर किया कि हमारी परमिशन के बिना ये वीडियो ली गई है, क्योंकि हमें नहीं पता था कि कैमरा हम पर है। Anushka ने कहा कि हमारा इंटेंशन आज भी क्लियर है और वही है जो पहले था। हम रिक्वेस्ट करते हैं कि वामिका की पिक्चर्स ना क्लिक की जाए और ना ही सोशल मीडिया पर सर्कुलेट की जाए। Anushka ने ये स्टेटमेंट जारी किया है, सेम स्टेटमेंट विराट कोहली ने भी जारी किया है। तो ये बात अपने आप में कंफर्म करती है कि जो इंटरनेशनल स्पोर्ट्स चैनल है उसी ने विराट कोहली से बदला निकालने के लिए ये सब किया है, क्योंकि पूरा मीडिया जानता है कि विराट और Anushka ने लोगों को मना किया है उनकी बच्ची की पिक्चर्स क्लिक करने के लिए, और जब खुद सेलिब्रिटीज़ ऐसा करते हैं तो फिर मीडिया अवॉइड करता है, उनकी परमिशन से ही वो पिक्चर्स लेता है। इस केस में विराट Anushka के मना करने के बावजूद जब Anushka और उनकी बेटी की पिक्चर्स ली गई तो ये साफ तौर पर जाहिर करता है कि विराट ने स्टंप पर जो स्पोर्ट्स चैनल को गाली दी थी उसी के कारण ये चैनल नाराज था और उसने ऐसे बदला निकाला।